नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tc Tailor चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम स्वेटर में पॉकेट लगाएंगे। इससे आप ये सीखेंगे कि अगर आप पॉकेट लगाना चाहते हैं साइड में तो आसानी से लगा सकते हैं, और अगर आप पुरानी पॉकेटें लगी हैं स्वेटर में तो उनको चेंज भी कर सकते हैं। तो यानी कि दोनों काम हो जाएंगे। साइड से आपको करना क्या है, इतनी जहाँ पर लगाना है तो इतनी इतनी आपको साइड खोल लेनी है, यानी कि साइड ये जैसा कि हमने इतनी खोल दी है तो इतनी आपको साइड खोल लेनी है। उसके बाद आपको साइड में जो मुंह बनता है उसका निशान लगा लेना है। तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच पे निशान एक लगाएंगे और उसके बाद यहाँ से सवा पाँच इंच का। अब देखिए आपको जितना मुंह बनाना है इसका तो आप बना सकते हैं। अगर आप, आप इसको बढ़ाना चाहते हैं थोड़ा सा तो और बढ़ा भी सकते हैं, पर सवा पाँच मेरे हिसाब से सही है। स्वेटर में ज़्यादा बड़ी पॉकेटें नहीं अच्छी लगती हैं, तो अगर लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। अब उसके बाद अपनी पॉकेट काट लेनी है, तो इसके लिए आपको डबल करना है सिर्फ। उसके बाद हम सीधी करेंगे और इधर से हम साढ़े सात रखेंगे, ये डबल में है। और उसके बाद लंबाई इसकी साढ़े सात, तो साढ़े सात साढ़े सात चौकोर आपको काट लेना है। उसके बाद आप बीच का कुटका भी लगा सकते हैं इसमें। अगर आपके पास कपड़ा हो स्वेटर का तो आप लगा सकते हैं, ना हो तो कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर ये पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा क्यों ना इसको लगा दिया जाए। तो सबसे पहले हमको मुंह बनाना है। तो सवा पाँच के आधे हुए हैं ढाई इंच एक सूत, तो ढाई इंच एक सूत यहाँ से ये जो बीच का कुटका है यहाँ तक लाना है और इस तरीके से। तो अब हम इसको पैर का यहाँ पर लेंगे दबाव, और खींचना नहीं है आपको। और उसके बाद हम वापस कर देंगे। क्या करेंगे, यहाँ पर कट लगाएंगे और इधर साइड में भी। अब उसके बाद हम इसको पलटेंगे। पलटने के बाद ऐसे करके सिंपल सा सिलाई लगा देंगे, ऐसे करके। ये चौकोर हमारा बन गया मुंह। और लब हमारी ना चमके इसका ध्यान रखना है। उसके बाद हम जाती लगाएंगे। इधर साइड में देखिए ये है, तो इधर ही साइड में हम ऐसे करके ये जाती लगा देंगे। और अब हम क्या करेंगे, मुंह बंद कर देंगे। मुंह बंद करने के लिए सिंपल सा हमको ऐसे करके पकड़ना है इसको, और ये ऐसे रखेंगे और इसको इस तरीके से।
तो ये हमने ऊपर वाली सिलाई लगाई और उसके बाद इधर साइड में मिलाएंगे, इधर से लगाते हैं। देखिए ये हमारी हो गई पॉकेट। अब हम इसको पलटते हैं ऐसे। उसके बाद चाहें तो आप सिलाई लगा सकते हैं, फूला फूला सा है ये तो हम लगा देते हैं। तो ये हमारा काम हो गया। अब हम इसको ऐसे करके रखेंगे और इसको ऐसे करके, ओके, तो सिलाई लगा लेते हैं। अब हम इसको बंद कर देंगे और जो सिलाई लगाएंगे तो इसकी बिल्कुल जड़ से लगाएंगे। इसको हम ऐसे रखेंगे। और इसको खींचना बिल्कुल नहीं है, बस ऐसे ही आपको लगा देना है। और उसके बाद आप इंटरलॉक कर सकते हैं। और ये नीचे साइड में ऐसे करके है तो इसको चाहे तो आप ऐसे करके टाँकी लगा सकते हैं यहाँ पर हल्की सी। इससे क्या होगा, ये इधर उधर भागेगा नहीं, दबाओ। अब इसको हम ऐसे करके बंद कर देंगे किनारे पर सिलाई लगा के। अब देखिए, अगर आपकी पॉकेट लटके बाई चांस, अगर आपको लगे कि ये नहीं लटक रही है तो, तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बता दूं। वैसे तो लटकेगी नहीं, अगर लटके तो यहाँ पर आपको ऐसे करके टाँकी लगा देना है। ये जो है ये आपको क्या करना, देखिए बढ़ेगा भी है, है ना, तो इसको खूब खींच के और ऐसा करके इसको खूब खींचना है, ये इतना बढ़ सकता है, तो इतने पे ऐसे करके ये बस आपको लगा देना है ऐसे करके लूजिंग में। तो ये अब बढ़ेगा नहीं इधर साइड में, तो हम यहाँ पर इसको टाँक देंगे और इसको ऐसे करके अंदर साइड में टाँक देना है।
तो यह आपकी ऐसी रहेगी। अब मान लीजिए अब किसी ने हाथ डाला या वैसे भी, तो आपकी ये नीचे नहीं जाएगी, ये ऊपर से रोक लेगा तुरंत ही, नहीं लटकेगी क्योंकि ये इधर से रुका हुआ है। और वैसे भी नहीं लटकती है, लेकिन अगर बाई चांस फिर भी सूट sweater में पाकेटें लटकने लगती हैं नीचे की साइड में, तो ऐसा आप कर सकते हैं। और नहीं करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे ही इसको छोड़ सकते हैं। तो अब उसके बाद जो है ये देखिए, ये हमारी इधर साइड में पाकेट लग गई। ओके, तो देखिए कितनी फर्स्ट क्लास लगी हुई है, बड़ी की बड़ी है और, और लटकने वाला सिस्टम भी हमने बिल्कुल ही जड़ से ख़त्म कर दिया। तो एक मतलब अच्छी है बिल्कुल ही, तो समझ गए ना। तो इस तरीके से आपको ये पाकेट लगाना है। और किसी पर वीडियो चाहिए, अगर चैन वाली पाकेट ये लगाना चाहते हैं, मान लीजिए आपकी चैन भी हो पर वो चैन दिखना नहीं चाहिए, हो तो चैन लगी हुई पर दिखना नहीं चाहिए। क्या है, बहुत सी चीज़ें हम अंदर रखते हैं और चैन नहीं लगी होती तो वो गिर जाती है। तो ऐसे में अगर चैन वाली अगर आप कमेंट करेंगे तो वो भी मैं बना दूंगा अगले वीडियो में। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।